दोस्तों, साइंस दिनों दिन तरक्की करते जा रहा है और इंसान हर दिन कोई ना कोई नया नया आविष्कार करते जा रहा है। तो आज मैं एक नई टेक्निक के बारे में बात करने वाला हूँ hair transplant के रिगार्डिंग। पहले के टाइम में क्या होता था, hair transplant मैनुअल पंच से होता था, हाथ से एक एक ग्राफ्ट निकालते थे और फोर्सेप से एक्सट्रैक्ट करके लगाते थे। उसके बाद FUT आया, उसके बाद FUE जो होता है फॉलिकुलर एक्सट्रैक्शन आता है वो आया, और इसके बाद रोबोटिक hair transplant भी आ चुका है। अब जो नई टेक्निक जो और ज़्यादा डेवलप हो गई है वो है bio FUE। आप में से बहुत से लोगों ने ये बात सुनी भी होगी, bio FUE के बारे में बहुत से जाना भी होगा। बहुत से क्लिनिक्स जो होते हैं bio FUE के नाम पे ना केवल ज़्यादा पैसे लेते हैं बल्कि पेशेंट्स को गुमराह भी करते हैं। ये bio FUE क्या है? कुछ क्लिनिक्स इसको जी फैक्टर FUE बोल देते हैं, कुछ क्लिनिक इसको ग्रोथ फैक्टर FUE बोल देते हैं, या कुछ क्लिनिक्स अपने मनगढ़ंत नाम भी दे देते हैं। तो दोस्तों, आज मैं बताने वाला हूं इस नई टेक्निक के बारे में कि bio FUE या फिर G factor FUE, G factor hair transplant, bio hair transplant आखिर है क्या। दोस्तों बता दूं कि bio FUE जो होता है उसमें क्या होता है, ग्रोथ फैक्टर जो होते हैं आपकी बालों की जड़ों में उसी दौरान ट्रांसप्लांट के दौरान ही डाले जाते हैं। जब हम पीछे से ग्राफ्ट एक्सट्रैक्ट करके आगे इम्प्लांट करते हैं तो उसको प्रिजर्वेटिव, अच्छे से प्रिजर्वेटिव मीडिया में रखा जाता है। उस प्रिजर्वेटिव से हेयर ग्राफ्ट्स की जो ग्रोथ है, जो उसकी जो डेंसिटी आने वाली है इन फ्यूचर, वो डिपेंड करती है। क्योंकि अगर वो ग्राफ्ट वीक हो गया, अगर उसको प्रिजर्वेटिव मीडियम अच्छा नहीं मिला, अगर उसको फिक्स टेम्परेचर नहीं मिला, अगर वो मीडियम में अगर वो न्यूट्रिशन नहीं मिला, तो ग्राफ्ट वीक हो जाएगा। वीक होने के बाद वो हो सकता है ग्रो ही ना करे, या फिर हो सकता है वो कम ग्रो करने के बाद श्रिंक हो जाए, पतले बाल ग्रो करे, उससे डेंसिटी कम हो जाती है। तो hair transplant की क्वालिटी के साथ साथ जो आपके पैसे हैं वो भी बर्बाद हो जाते हैं दोस्तों। तो इसी कड़ी में साइंटिस्ट ने रिसर्च किया bio FUE। जब ग्राफ्ट्स को निकालते हैं, ग्राफ्ट्स को निकालने के बाद उन्हें स्पेशल एक प्रिजर्वेटिव मीडियम में रखा जाता है। उसके साथ साथ आपके पेशेंट का ब्लड निकाला जाता है। ब्लड निकाल के ब्लड में से स्टेम सेल्स निकाली जाती है, जिसको PRP भी बोलते हैं। तो जब ग्राफ्ट्स को PRP के जो सोल्यूशन में रख दिया जाता है, इसके साथ साथ प्रिजर्वेटिव भी उसमें मिलाया जाता है। एक कोल्ड सेलाइन होती है, इसके साथ साथ बहुत से प्रिजर्वेटिव्स आते हैं hair transplant के लिए, हेयर ग्राफ्ट्स के लिए, वो भी यूज़ किए जाते हैं। अलग अलग क्लिनिक अपने अकॉर्डिंग अलग अलग प्रिजर्वेटिव यूज़ करते हैं। इसके साथ साथ जब ट्रांसप्लांट किया जाता है, इम्प्लांट किया जाता है, तब फिर से जो PRP stem cell जो पहले से रेडी की होती है वो PRP insulin syringe के द्वारा या फिर डायरेक्ट जो होती है यहाँ पे इंजेक्ट कर दी जाती है। इस पार्ट में जब इंजेक्ट कर देते हैं तो ग्राफ्ट जो होता है वो नया नया ग्राफ्ट होता है, उसको न्यूट्रिशन चाहिए होता है, उसको ब्लड सप्लाई जुड़नी चाहिए, तो इतनी जल्दी ब्लड सप्लाई जुड़ नहीं पाती।
लेकिन जो स्टेम सेल बाहर से हमने इंजेक्ट कर दी है, जो ग्रोथ फैक्टर्स इंजेक्ट कर दी है, उनसे वो न्यूट्रिशन लेता है। तो ग्राफ्ट जो होता है यहाँ पे लगाने के बाद 2-3 दिनों तक मजबूत बना रहता है। 2-3 दिनों में वो जब स्किन के साथ इन्वॉल्व हो जाता है, हमारी स्किन में, हमारी ब्लड सप्लाई में जुड़ जाता है, उसके साथ ब्लड कैपिलरीज जुड़ जाती है, फिर वो हमारी ब्लड से न्यूट्रिशन लेने लग जाता है। तो इसमें बहुत इंपॉर्टेंट रोल अदा करता है दोस्तों वो स्टेम सेल, वो PRP, वो जिसको बोलते हैं जी फैक्टर, ग्रोथ फैक्टर। तो ट्रांसप्लांट के साथ ही स्टेम सेल्स आपकी बालों की जड़ों में डाल देते हैं। इससे फ़ायदा क्या होता है, जो ग्राफ्ट्स लगाए जाते हैं वो मजबूत होते हैं। जब वो ग्रो करेंगे, ग्रो करने के बाद उनका रिजल्ट्स बहुत अच्छा आता है। उसके साथ साथ जो आपके पहले वाले हेयर्स, आपके मान लो इस एरिया में पहले वाले हेयर्स बचे हैं, तो वो हेयर्स बचने के बाद जब जी फैक्टर जब डाले जाते हैं अंदर, तो वो भी मजबूत होते हैं, तो वो गिरने बंद हो जाते हैं, मजबूत होते हैं, तो आपकी डेंसिटी जो है बहुत अच्छी आती है, रिजल्ट्स बहुत अच्छा आता है। तो ये बेनिफिट्स है जी फैक्टर ट्रांसप्लांट का। जी फैक्टर यानी कि जी फैक्टर FUE, bio FUE, यही सब है दोस्तों। क्लिनिक्स इसके नाम पे डबल पैसे लेते हैं या फिर ट्रिपल पैसे लेते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है, हम जो है नॉर्मल रेट्स में ही वो करते हैं। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई, ये नई टेक्नोलॉजी मुझे लगा शायद आपको सबको बता दूं, अगर आपको वीडियो पसंद आई तो आप इस को शेयर करो, लाइक करो, कमेंट करो और प्लीज़ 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 हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। इसी तरह की लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज हम आपके लिए लाता रहूँगा, hair transplant के रिगार्डिंग, स्किन के रिगार्डिंग, ब्यूटी के रिगार्डिंग कंप्लीट नॉलेज मैं आपको देता रहूँगा। कुछ भी सवाल पूछना हो आप कांटेक्ट कर सकते हो। इसके साथ साथ मेरे व्हाट्सएप पे आप मुझे मैसेज कर सकते हो। मेरा व्हाट्सएप नंबर है 8955224304। Thank you so much, good bye, take care.